हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे Jamia Millia Islamia के ऑनलाइन पेमेंट कैसे कटाएं, चालान के थ्रू या डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से आप अपना पेमेंट कैसे करें, रेगुलर स्टूडेंट प्राइवेट स्टूडेंट अपना पेमेंट कैसे कटाएं, अपनी फ़ी जो है कैसे सबमिट करें। रेगुलर स्टूडेंट हो या प्राइवेट स्टूडेंट हो, आपको फ़ी कटाने के लिए सबसे पहले जामिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाके आप डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। जैसे आप जामिया की लिंक ओपन करोगे आपके सामने इस तरह की स्क्रीन विजिबल हो जाएगी। अगर आप रेगुलर स्टूडेंट हैं तो आप regular online fee payment regular पे क्लिक करना होगा। अगर आप प्राइवेट स्टूडेंट हैं तो online fee payment distance online आपको प्राइवेट इस लिंक पे क्लिक करना होगा। दोनों लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हम आपको दोनों को दिखाएंगे किस तरीके से आप दोनों पेमेंट कर सकते हैं, रेगुलर भी और प्राइवेट भी। सबसे पहले हम रेगुलर की बात कर लेते हैं। अगर आप रेगुलर स्टूडेंट हैं और आपने रेगुलर कोर्स में अपना एडमिशन ले रखा है तो आपको online fee payment regular program पे क्लिक करना होगा। इसकी लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाके आप डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं, नहीं तो आप जामिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा आपको। सिंपली आपको इस लिंक पे क्लिक करना है, Online Fee payment. जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह की स्क्रीन विजिबल हो जाएगी। यहाँ पे आपको जो है प्लीज़ चॉइस यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। अगर आप न्यू एडमिशन फर्स्ट सेमेस्टर या ओनली फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट आप तो इस पर क्लिक करना होगा आपको, नहीं तो आपको री एडमिशन पे क्लिक करना होगा। जैसे आपने री एडमिशन पे क्लिक किया, यहाँ पे एंटर you student ID, यहाँ पे आपको जो है स्टूडेंट आईडी फिल करनी होगी। जैसे ही आप स्टूडेंट आईडी फिल करोगे यहाँ पे सारी चीज़ जो आपकी फिल होकर आ जाएगी। जैसे हम यहाँ पे अपनी स्टूडेंट आईडी डालते हैं, जैसे आपने स्टूडेंट आईडी यहाँ पे फिल करी उसके बाद टैग पे क्लिक किया तो आपकी जो डाटा है सारा कंप्लीट फिल होकर आ जाएगा। यहाँ पे आपका नेम आ जाएगा, यहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, यहाँ पे लास्ट डेट ऑफ सबमिशन जो आपकी फ़ी की लास्ट डेट है वो यहाँ पे आ जाएगी। फ़ी अमाउंट जो आपका अमाउंट है वो यहाँ पे आ जाएगा, फिफ्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी हमारा अमाउंट है यहाँ पे आ गया है। जो आप यहाँ पे अकाउंट नंबर आ जाएगा, यहाँ पे जो आपका कोर्स है यहाँ पे कोर्स आ जाएगा। चॉइस एनी जामिया बैंक, आप कौन से बैंक को सिलेक्ट करना चाहते हैं, bank of India, Indian banks, आप कौन से बैंक के कटाना चाहते हैं, इंडियन बैंक को सिलेक्ट करें या फिर बैंक ऑफ इंडिया, यहाँ से आपको सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आप अपना बैलेंस जो है चालान के थ्रू कटाना चाहते हैं या फिर क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग से कटाना चाहते हैं तो यहाँ से आप क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग सिलेक्ट कर लीजिए। कैश चालान से आप कटाओगे तो आपका जो है एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। अगर आप डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड नेट बैंकिंग से कटाओगे तो आपका एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। कितना एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा वो भी हम आपको दिखा देते हैं। आपको इस पर क्लिक करना है, डाउनलोड टर्म्स कंडीशन, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है।
जैसे ही आपने लिंक पे क्लिक किया, आपके सामने इस तरह की स्क्रीन विजिबल हो जाएगी। Jamia Millia Islamia fee to be the pay of Indian rupees. अगर आप कैश चालान के थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं तो आपका नो एडिशनल चार्ज, आपका कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। अगर आप नेट बैंकिंग से बैलेंस कटाना चाहते हैं तो आपका एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। अगर आप क्रेडिट कार्ड से बैलेंस कटाना चाहते हैं तो 1.2% आपका फ़ी अमाउंट जो है एप्लीकेबल टैक्स लगेगा। अगर आप डेबिट कार्ड से बैलेंस कटाएंगे तो आपका 0.7% जो है फ़ी अमाउंट पे जो है एप्लीकेबल टैक्स लगेगा। अगर आप डेबिट कार्ड से बैलेंस कटाएंगे तो वन वन परसेंट का आपका फ़ी अमाउंट एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। आप यहाँ से देख सकते हैं किस पे एक्स्ट्रा चार्ज लग रहा है, किस पे एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लग रहा है। यहाँ पे आप इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन भी आप रीड कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपको कैश अगर आपको कैश चालान के थ्रू पेमेंट कटाना तो इस पर क्लिक करिए, नहीं तो आपको डेबिट कार्ड पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे क्लिक here to process पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आपने क्लिक here to process पे क्लिक किया, आपके सामने इस तरह की स्क्रीन विजिबल हो जाएगी। यहाँ पे आपको अपने जो है कार्ड सेलेक्ट करना है। अगर आप क्रेडिट कार्ड से बैलेंस कटाना चाहते हैं तो क्रेडिट कार्ड सेलेक्ट करिए। अगर आप डेबिट कार्ड से बैलेंस कटाना चाहते हैं तो डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आपके पास अदर कार्ड है तो वहाँ यहाँ पे other card debit card select कर सकते हैं। अगर आप नेट बैंकिंग से बैलेंस कटाना चाहते हैं तो यहाँ पर नेट बैंकिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मुझे डेबिट कार्ड से बैलेंस कटाना है तो मैंने डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे कार्ड नंबर आपको फिल करना होगा, जो आपका डेबिट कार्ड पे 16 डिजिट का नंबर होता है, यहाँ पे आपको फिल करना होता है। यहाँ पे आपको एक्सपायर मंथ फिल करना होगा। यहाँ पे आपको एक्सपायर आपका कार्ड कब एक्सपायर हो रहा है यहाँ पे वो ईयर फिल करना होगा। इसके बाद कार्ड के पीछे थ्री नंबर का सीसीवी होता है, यहाँ पे आपको वो फिल करना होगा। कार्ड होल्डर नेम, जो आपका कार्ड पे नेम है, जो आपका बैंक में नेम होता है वो यहाँ पे आपको फिल करना होगा। इसके बाद आपको मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है, आपका पेमेंट जो है कट जाएगा। उसके बाद जैसे आपके पास आपका पेमेंट कटेगा, आपके मेल पे मैसेज आएगा या फिर आप जो पेमेंट कटेगा उसके बाद आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने प्रूफ के पास प्रूफ के साथ अपना स्क्रीनशॉट जो अपने पास रख लीजिए। प्राइवेट और रेगुलर दोनों इसी तरीके से आपको पेमेंट करना होगा। प्राइवेट वाले स्टूडेंट, रेगुलर वाले स्टूडेंट की लिंक अलग अलग है और इससे रिलेटिव अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमें कमेंट में मैसेज कर सकते हैं। और प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। Thank you.